चलिए सीधा रुख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। बड़ी खबर लखीमपुर खीरी से आ रही है, आपको सीधे लिए चलते हैं लखीमपुर खीरी। देखिए आज ग्यारह बजे का वक्त बताया जा रहा है जब Ashish Mishra पेश होने आए उन्हें, और इधर अजय मिश्रा अपने लखीमपुर वाले मकान से निकल गए हैं। ग्यारह बजे का वक्त है। ये भी जानकारी निकल के आ रही है कि क्राइम ब्रांच में कई बड़े अधिकारी पहुंच गए हैं।
नोटिस देके बुलाया गया है। नोटिस होगा, कानून का राज है देश में, कानून का पूरा पालन किया जा रहा है।
क्राइम ब्रांच की टीम तो पहले से ही दफ्तर में मौजूद है, लेकिन इधर
समय का इंतजार करिए, ग्यारह बजे का समय दिया गया है ना, ग्यारह बजे Ashish Mishra और मोनू हाजिर होंगे। जिस कमेटी ने उनको नोटिस दिया है, जांच कमेटी ने, उस जांच कमेटी के सामने हाजिर होंगे।
सर कल क्यों नहीं हाजिर हुए थे, क्या वजह है?
कल अस्वस्थ हो गए थे इसलिए नहीं हाजिर हुए, जानबूझ के कोई जानबूझ के मना नहीं किया गया हाजिर होने के लिए, अस्वस्थ हो गए।
क्या लखीमपुर में ही है?
लखीमपुर में है
कोर्ट में जाएंगे क्या कोई सरेंडर का या कोई
नहीं, कोर्ट में कोई सरेंडर नहीं है, कोई प्रार्थना पत्र नहीं है। कोर्ट में सरेंडर क्यों होंगे, कोई अपराधी थोड़ी है।
वकील साहब क्या आज हाजिर होंगे? समय दिया
आज हाजिर कोर्ट में नहीं होंगे, कोर्ट में अपराधी हाजिर होता है।
क्राइम ब्रांच में
पुलिस के सामने भेजा गया है नोटिस, नोटिस का सम्मान करेंगे, जांच में सहयोग करेंगे, हाजिर होंगे।
अपना परिचय दे दीजिए।
मैं Awadhesh Kumar Singh, advocate, civil court Lakhimpur Kheri.
आप इनके क्या वकील हैं?
हाँ वकील है वकील Ashish Mishra वकील उन, उनके तब होंगे वकील जब कोई अपराधी सिद्ध होंगे।
किसके? तो आप सलाहकार हैं?
अभी वो अपराधी नहीं है ना।
सलाहकार हैं?
हाँ जांच हो रही है उनकी, जांच होने दीजिए, जांच होने दीजिए। लीगल एडवाइजर हैं हैं हाँ है लीगल एडवाइजर Ashish Mishra और मोनू के।
लीगल एडवाइजर हैं?
और बताएं भाई अवधेश कुमार सिंह एडवोकेट।
तो लखीमपुर खीरी से आप अवधेश कुमार सिंह को सुन रहे थे। ये वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट लॉयर, अपने आपको बताया। हालांकि ये कहा कि अभी Ashish Mishra के वकील नहीं है, उन्हें लीगल एडवाइजर अभी उनके तो हैं, जुड़े हुए हैं, क्योंकि अभी उनके वकील कैसे हो सकते हैं, वो अपराधी नहीं है, ये कहना है इनका। उन्होंने ये भी जब सवाल किया गया कि क्या आप कोर्ट में पेश करेंगे, तो उन्होंने कहा कि वो अपराधी नहीं है, इसलिए कोर्ट में पेश करने का कोई मामला नहीं, क्राइम ब्रांच के समक्ष पेश होना है, हम पेश हो जाएंगे। ये बड़ी खबर बता रहे हैं आपको, Ashish Mishra कहीं नहीं भागे हैं, ये कहा है अवधेश सिंह ने, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं और Ashish Mishra को अभी कानूनी मदद कर रहे हैं। उनका कहना है कि वकील तब माने जाएंगे जब वो कोर्ट में जाएंगे, आरोपी होंगे, अभी अपराधी नहीं है वो। और ये तस्वीरें देखिए आप लखीमपुर खीरी से, किस तरीके से अजय मिश्रा निकल गए अपने घर के बाहर। Lucknow में थे कल, देर रात लखीमपुर खीरी पहुंचे और अब लखीमपुर खीरी से वो पहुंच रहे हैं, बाहर निकले हैं, शायद पुलिस लाइन जा सकते हैं जहां पर क्राइम ब्रांच का दफ्तर बना, और इधर क्राइम ब्रांच के दफ्तर में डी आई जी पहुंच गए। ये भी जानकारी निकल के आ रही है कि जो बड़े अधिकारी हैं, जो एस I T गठित की गई है, जो क्राइम ब्रांच इस पूरे मामले की जांच कर रही है, उसमें कल दस बजे का वक्त था मिलने के लिए, लेकिन नहीं मिले। आज ग्यारह बजे का वक्त बताया जा रहा है जब मुलाकात होगी। एक घंटे से भी कम वक्त बाकी है। ऐसे में डी आई जी पहुंच चुके हैं क्राइम ब्रांच के दफ्तर। इस पूरे मामले पर अब सरकार को कल सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हुई और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे सवाल खड़े किए हैं स्टेटस रिपोर्ट पर, जो कार्रवाई है उस पर, इसी के बाद लग रहा है कि अब उत्तर प्रदेश सरकार इस पूरे मामले को जल्द से जल्द इसकी जांच पूरी करना चाहती है। और देखिए डी आई जी रैंक के अधिकारी पहुंच गए हैं क्राइम ब्रांच के दफ्तर। कल सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की थी डी जी पी से, ये डी जी पी को लेकर ये टिप्पणी करते हुए कहा था कि सबूत डिस्ट्रॉय नहीं होने चाहिए जब तक आगे कोई अलग एजेंसी इस पर नहीं आ जाती।